दोस्तों, इस समय हम airport पे हैं और airport पे वीडियो बना रहे थे, यानी गाजीपुर ज़िले में adhau adda जो है उसी पे हम बैठे हुए थे, अड्डे पे, airport पे। और हमारे साथ एक दादाजी मिल गए हैं और कुछ बच्चे भी हैं और हमारे कुछ साथी भी हैं, नौजवान युवक जो अग्निपथ वाले हैं। <laughs> हैं? और हम इस समय बता दें कि किस पे बैठे हुए हैं, एक डंडा आप देख रहे होंगे। देहात में लोग जो है ना डंडा लेके चलते हैं बकरी चराने के लिए, भैंस चराने के लिए, और इसी तरह भी लेके चले जाते हैं, गमछा भी लिए रहते हैं। अधिकतर जो है कि आप लोग गमछा देख लेंगे, और नौजवान युवक भी लेकर चलते हैं, लेकिन थोड़ा सा कम इसमें हो गया प्रचलन में। और हम लोग डंडे पे बैठे हुए हैं और हम इनसे जब बात हमने किया तो ये गाजीपुर के ज़िले में धरोहर, जो गाजीपुर का ज़िला, गाजीपुर में जो धरोहर चीज़ें हैं वो बताने लगे। कहें कि इस इस चीज़ को खुलवाना चाहिए और इस इस चीज़ को बताना चाहिए लोगों के बारे में, गाजीपुर ज़िले के बारे में बताना चाहिए। और गाजीपुर ज़िले में एक ऐसी ऐसी धरोहर चीज़ें हैं कि उसको अगर खुल जाएगी तो गाजीपुर का विकास हो जाएगा, है कि नहीं?
विकास सही बात।
जी, सबसे पहले आपका क्या नाम है?
अच्छा कैलाश कैलाश राम राम जी।
क्या? कैलाश राम। अच्छा अच्छा।
बिराज गाँव सभा के हम हैं।
हम्म अच्छा।
हाँ हाँ।
का का बताओ तनी आप?
अच्छे तो देखिए हमने फांसी घर के पहले बताए हैं ना गाजीपुर में गाजीपुर में पोस्ता मान लीजिए पोस्ता घाट पर मान लीजिए सब लोग जैसे मुर्दा बिक के आते हैं नहा के वो जन पानी वानी पी के और वहाँ से वापस चले जाते हैं।
गाजीपुर में फांसी घर। हम्म।
मसान घाट बिकते हैं तो पोस्ता घाट आते हैं। अब पोस्ता घाट नहाते हैं तो वहाँ से अपना अपना साधन से सब लोग गाड़ी घोड़ा जो कुछ रहता है सब लोग चले जाते हैं।
हम्म हम्म हम्म। जी।
पहला प्रथम हुआ हुआ दूसर का लाट कॉर्नवालिस की बात कर रहा हूँ।
हम्म। हम्म।
कहाँ पर है? जब है ना?
यही आप पीजी कॉलेज के आगे थोड़ा सा। हम्म।
एकदम सही जगह पर आप हैं।
हम्म।
तीसरका जो समझ लीजिए ददरी घाट ददरी घाट जा क्या क्या हाँ वो तो मान लीजिए खासियत तो बहुत अंग्रेज़ों के राज की बनाई हुई है मान लीजिए ओकर तो आज भी कोई तुलना नहीं कर पाएगा।
हम्म। हम्म, क्या खासियत है ना लाट के नवालिस में? हम्म।
कोई नहीं तुल पाएगा। कोई के सौ बरस में मान लीजिए गिर जाती है।
अच्छा, कुछ कुछ इतिहास पता है लाट कनवालिस का?
हाँ?
लाट कनवालिस का कुछ इतिहास पता?
अब भाई देखिए अंग्रेज़ों ने क्या करके वो उसमें किए हैं तब उसमें क्या हम बता देंगे।
हम्म।
बाकी इतना तक किए थे तो उसको सुरंग बना कर समझ लीजिए उसमें कमाल निकालने चाहे बाकी ना निकल पाया।
हम्म, हम्म। देखिए, थोड़ी सी मैं जानकारी दे दूं कि लाट कॉर्नवालिस जब आ, आ, जब ये लोग ब्रिटिश साम्राज्य जब फैला हुआ था पूरे विश्व में, यानी कई देशों को सब अपना गुलाम बनाए हुए थे, उसी में अमेरिका था।
हकीकत ये
अमेरिका वाले जब न वो आज़ाद हुए तो उस समय बढ़िया से कूट दिए लाट कॉर्नवालिस को, ठीक ना। जब बढ़िया से यानी मार दिए, अब मारने के बाद वहाँ से वो किसी तरह लाद के लाद कर और वो गया फिर ब्रिटेन। ब्रिटेन में थोड़ा सा जब सही हुआ तो भारत के लोगों को कहा कि भारत के लोग जो है कि बहुत आसानी से लड़ जाते हैं और उनके ऊपर आप जो है राज कर सकते हैं। कैसे कैसे धर्म को लड़ाकर, है कि नहीं?
तो हाँ धर्म हाँ सही बात।
धर्म से लड़ा कर। तो धर्म से मतलब कि हिंदू मुस्लिम कर दो बस उतना पे राज करो तुम हैं?
राज करो यही किए हैं यही किया।
है ना? यही सब और यह इसीलिए वो आया है यहाँ पे भारत में अपना जो है कि शासन व्यवस्था चलाता था।
चला रहा आया।
वहाँ से अमेरिका से लौट के आया तो। और कुछ बता रहे थे क्या क्या है और मशहूर चीज़ है गाजीपुर की?
मशहूर चीज़ गाजीपुर का जब नहीं रुकिए भाई अफीम फैक्ट्री तो है ही है तो मैं तीन को तो बता दिए ना।
हम्म। क्या क्या बताइए फिर से।
फिर से ना देखिए पोस्ता घाट पोस्ता घाट जहाँ मसान घाट से आते हैं जाता पोस्ता घाट पहला प्रथम दूसर का समझ लीजिए लाट करने का मान लीजिए हमने बात की है।
हम्म।
दूसर का नंबर तीसर का ददरी घाट का बात की है जौन बावन गज के पुल का पानी निकलता था।
हम्म।
हाँ ये भी सोच लीजिए अंदर अंदर रोड से नहीं अंदर अंदर से पानी सब जाता था।
हम्म हम्म, हम्म।
हाँ कोई काटने वाला नहीं है। यही ये खासियत वाली चीज़ें था ना।
क्या खासियत है तीन जगहों में? क्या है खासियत?
खासियत इसलिए थी तो अमेरिका और चीन आज बना है मान लीजिए।
हम्म। हम्म हम्म।
अन्य तो गाजीपुर की माल समझ लीजिए गाजीपुर से बन के फैक्ट्री से पूरे देश देश में फैलाकर मान लीजिए बेचते थे।
अच्छा यहाँ से गाजीपुर से।
यहीं पर से गाजीपुर से।
हम्म।
जो अफीम का मान लीजिए उत्थु होता था तो वो काच काच कर तो वो वो पार के खेती ज़्यादा हो रही थी मान लीजिए।
हम्म हम्म। नाव नाव से लिया जा ले जाया जाता था। हम्म हम्म
तो वो पच पच के पच पच के ले ले के तौल घर में जाते थे।
हम्म।
तौल घर कहाँ जमा समझ गए? डिग्री कॉलेज के बगल में तौल घर आज भी।
हम्म।
तौल घर आज भी है।
अच्छा।
हाँ तौल घर में पूरी अफीम जाती थी। वहाँ पर तौल कर करहिया करहिया पतीली पतीली जज के उसमें पच पच के समझ लीजिए बुकिंग कर कर के तौल हो हो के तो वहाँ पर जाती थी।
हम्म। अच्छा। और आज के ज़माने में तो ये सब काम खत्म हो गया।
कम करता हूँ का फैक्ट्री का मान लीजिए या फैक्ट्री का काम खत्म हो जाएगा तो हमें लोग ख़त्म हो जाएँगे।
हम्म।
नाक तो है ही है ना।
लेकिन अब तो सिस्टम सब बदल गया है।
अरे सब सिस्टम बदल गया तो सबका सिस्टम तो बदल गल तो गाजीपुर जिला के आदमियन का सिस्टम कहाँ ख़त्म हो गए?
हम्म।
अपने जिला को बचाया ना।
अच्छा जौने जगह बैठल है जा airport ह आ airport अगर खुल जाई तो खुल जी तो कितना विकास हो हम्म।
हाँ हाँ हाँ। बहुत विकास हो जाएगा, बहुत विकास हो जाएगा भाई।
हम्म।
हम लोग आज यहाँ हैं, कहीं जगह दे देगा तो हम लोग शांति से रहेंगे ना।
हम्म
तुम आज़ाद रहोगे तभी देश विदेश के कहीं के लोग ना आएँगे, हम ही तो नहीं आएँगे ना।
और यहाँ पे आएँगे लोग उसके बाद आ, देखेंगे फिर खरीदेंगे सामान फिर यहाँ से जाएँगे फिर यहाँ पे अगर लैट्रिन करते हैं वो लोग बाथरूम करते हैं नहाते हैं तब भी पैसा देंगे।
देखेंगे, आएँगे हाँ आएँगे हाँ क्या करते हैं हाँ तो वह देखेंगे भाई।
यहाँ के लोगों का रोज़गार बढ़ेगा आय बढ़ेगी आय स्रोत बढ़ेगा है कि नहीं?
बढ़ेगा, क्यों नहीं
हाँ ऐसे ऐसे अग्निवीर भी पैदा होंगे हैं?
बढ़ेगा भाई। वह होंगे होंगे।
वीर तो पैदा होंगे भाई, वीरों में ना कमी पड़ेगी।
हम्म। गाजीपुर जिला को क्या बोला जाता है?
हाँ, गाजीपुर जिला को, गाजीपुर ज़िले के तो हम निवासी हैं, हम कुछ भी नहीं खाएँगे तभी कहेंगे तो हम खाए हैं।
हम्म। हम्म। गाजीपुर जिला को वीरों की धरती शहीदों का देश बोला जाता है।
ये क्या देश तो ठीक है, बाकी हम कौन दिए, हम न भी खाए रहेंगे तभी कहेंगे तो ये देश को तुम उजाड़ नहीं सकते हो।
हम्म।
ये सोना की चिड़िया है, तू ही चिड़िया हुआ, हम ना चिड़िया हैं।
हम्म। हम्म।
देश देश में जइबा बाकी गाजीपुर का नाल बारी साला बड़े हरामी हुए सॉरी गाजीपुर जिला वाला, इनके शरण ना देलन सहाली।
हम्म। तो दोस्तों आज थे हम airport पे और airport पे हमारे साथ चाचा जी मिल गए थे राम जी।
है क्या? ठीक है, कोई बात नहीं।
क्या नाम है आपका?
कैलाश न भाई बताएं तो।
कैलाश राम जी।
आ?
और इनसे बातें चीत हो रही थी जो गाजीपुर ज़िले में मशहूर चीज़ें वो बता रहे थे और गाजीपुर का कैसे विकास हो यह भी बताएं। नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर मिलेंगे। धन्यवाद।